अपनी ही बेटी से साधी करना चाहते थे मयेश धर्थ, साधी के लिए बदलापना धर्थ बॉलीबुड जितना साफ दिखता है उतना है नहीं बॉलीबुड की हस्तियों के कुछ ऐसे राज हैं जो उन्हें बारबार लोगों की नचरों में ले आते हैं बॉलीबुड हस्तियों सुर्कियों में रहने के लिए कुछ भी कर सकती हैं सुर्कियों में रहने के लिए भी सितारे ऐसी गलतिया कर बैटे हैं जो उन्हें सरमिंदा होने पर मजबूर कर देती हैं आज मैं आपको बताओंगे बॉन्रूट के मसूर निर्देशक और निर्माता महेस भड़ के बारे में महेस भड हमेशा अपने बयानों से हमेशा सुर्कियों में रहते हैं और साइज यही वज़ा है कि लोग उनकी फिल्मों को जादा देखते हैं आज में आपको महेस भड के बारे में ऐसी बाते बताओने वाली हूँ जो साइज आपको मालूम ना हो महेस भड के बारे में आपको जितना बताएं उतना कम है वो हमेशा बोल्ड पिल्मे बनाते हैं और हमेशा लोगों को रोमेंस की तरफ से अपनी पिलों में अख़ित करते हैं फिल्में तो दूर की बात इंकि जिनकी भी बहुत बोल्ड और रोमेंस से भरी हुई है आपको सायद मालूम भी नहीं होगा महेश भट के माता-पिता की साधी भी नहीं हुई थी उनके पिता हिं और उनकी माता मुस्लिम इसी वज़े से रह अपने पिता से दूरी बनाकर रहते थे हमेशा बोल्ड और रोमेंटिक प्लम बनाने वाले महेश भट ने कॉलिज में एक लड़की से प्यार किया था जिसका नाम उन्होंने किरन रखा था जो पूजा भट और राउल भट की मा किरन से साधी करने के बाद भी उन्होंने रोमेंट करना नहीं छोड़ा इसी के चलते उनका दिल परवीन बोवी पर आ गया परवीन बोवी के साथ रोमेंस का मामला सामने आने के बाद किरन ने उन्हें छोड़ दिया मगर कुछ समय बाद परवीन और महेश भट के बीच दूरियां आ गई और दोनों अलग हो गए महेश भट की पहचान पहले हिंदू के रूप में खोती थी परन्तु उन्होंने सोनी राज़ान से साधी करने के लिए मुस्लिम धर्म अपना लिया था एक बाप बेटी का जिस्ता उस समय खराब हो गया था जब महेश भट की अपनी ही बेटी के साथ किस करते हो एक पोटू मैग जिन में छपी थी मैग जिन की कवर पोटो के लिए महेश और पूजा ने पोटो शूट किया था बेटी को किस करने तक बात नहीं दुखी एक बार एक इंट्रूविक के दोरान उन्होंने पूजा से साधी करने तक की बात चह दी थी उन्होंने कहा अगर पूजा मेरी बेटी नहीं होती तो मैं उससे साधी कर लेता मैस बट के जिन्गी से जोड़े और भी कई ऐसे पहले हैं जो अभी तक लोगों तक नहीं आए हैं ये थी SML स्रिपोर्ट